हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे आईपीसी की धारा दो सौ इक्यासी, दो सौ बयासी और दो सौ तिरासी के बारे में। यदि आप आईपीसी से रिलेटेड पिछली धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। यहां पर आप क्लिक करेंगे तो आपको आईपीसी की पिछली धाराएं मिल जाएंगी। हम बात करते हैं आईपीसी की धारा दो सौ इक्यासी के बारे में। आईपीसी की धारा दो सौ इक्यासी क्या कहती है? ये कहती है भ्रामक प्रकाश चिन्ह, भ्रामक प्रकाश चिन्ह या बोए का प्रदर्शन। अब यहां पर देखना पड़ेगा कि भ्रामक चिन्ह क्या होते हैं, भ्रामक प्रकाश चिन्ह क्या होते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि किसी जलयान में, जलयान यानी कि नाव वगैरह जो चलती है, जहाज जो चलते हैं, पानी में चलने वाले जहाज वगैरह, इनको क्या होता था कि पहले के ज़माने में कोई नेविगेशन सिस्टम नहीं होता था। आजकल तो हम मोबाइल से देख लेते हैं कि कौन से स्थान पर जाना है और कौन से स्थान पर पहुंचना है, तो ये मोबाइल से या टेक्नोलॉजी नई-नई विकसित हो जाने के कारण हम नए सिस्टमों के द्वारा इन चीज़ों को देख सकते हैं। लेकिन पहले के ज़माने में ऐसा नहीं होता था। पहले क्या होता था कि पहले प्रकाश चिन्ह बना दिए जाते थे, लाइट के कोई निशान वगैरह बना दिए जाते थे समुद्र के अंदर, ताकि कोई भी जहाज़ वहां से निकले तो उन लाइट के प्रकाश के माध्यम से ये समझ जाए कि वो रास्ता कहाँ पर जाता है। वैसे आपने सड़क मार्ग पर देखा होगा कि लिखा होता है कि जयपुर जाने के लिए ये रास्ता है, जैसलमेर जाने के लिए ये रास्ता है, इंदौर जाने के लिए ये रास्ता है, जबलपुर जाने के लिए ये रास्ता है, दिल्ली जाने के लिए ये रास्ता है, बॉम्बे जाने के लिए ये रास्ता है। तो इस प्रकार से रास्ते के जो चिन्ह बना दिए जाते हैं उनसे हमें पता पड़ता है कि इस सड़क, ये सड़क जो है कहाँ पर जा रही है। इसी प्रकार से अब समुद्र की बात करें तो समुद्र में तो ऐसा कुछ होता नहीं है, समुद्र में तो पानी ही पानी होता है। तो ऐसे समय में और दूर से कोई चीज़ दिखे या ना दिखे, रात के समय में कैसे पता पड़े करें कि कहाँ पर जाने के लिए कौन सा रास्ता है। तो इसके लिए प्रकाश चिन्ह बना दिए जाते हैं, लाइट के निशान बना दिए जाते हैं जो समुद्र में दूर से ही दिखते हैं। ऐसे किसी प्रकाश चिन्ह को कोई व्यक्ति गलत दिशा निर्देश देने के लिए उपयोग करता है या ऐसा उपयोग करता है कि जिससे कि वो पानी में चलने वाला जहाज, पानी में चलने वाली नाव जो है भटक जाए अपने रास्ते को। और भटक जाने का उद्देश्य क्या होता था पहले के जमाने में? पहले में क्या होता था कि डाकू और लुटेरे जो होते थे वो नाव और जहाज को लूटने के लिए इस प्रकार के भ्रामक चिन्हों का उपयोग कर लेते थे, भ्रामक प्रकाश चिन्हों का उपयोग कर लेते थे, रास्ता भटका करके उनको लूट लेते थे इस प्रकार से। तो यदि कोई व्यक्ति इस प्रकार का कृत्य करता है, भ्रामक चिन्ह, भ्रामक प्रकाश चिन्ह या बोए का प्रदर्शन करता है, तो क्या होगा? तो उसको जो है सजा के प्रावधान आईपीसी की धारा दो सौ इक्यासी में किए गए हैं। क्या लिखा है कि जो कोई किसी भ्रामक प्रकाश चिन्ह या बोए का प्रदर्शन इस आशय से या यह संभाव्य जानते हुए कि ऐसा प्रदर्शन करने से नौ परिवाहक को मार्ग भ्रष्ट कर देगा, यानी पथ भ्रष्ट कर देगा, यानी कि उसके, उसको भटका देगा रास्ते से, तो वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि सात वर्ष हो सकेगी दंडित किया जाएगा, या जुर्माने से दंडित होगा, या उसको दोनों से ही दंडित किया जा सकेगा। यानी कि सात साल तक की सजा भी उसको हो सकती है और जुर्माना भी हो सकता है, या फिर जुर्माना करके छोड़ा जा सकता है, या फिर कारावास की सजा उसको दी जा सकती है। इस प्रकार से बात की हमने आईपीसी की धारा दो सौ इक्यासी के बारे में। अब हम बात करते हैं आईपीसी की धारा दो सौ बयासी के बारे में। क्या कहती है आईपीसी की धारा दो सौ बयासी? ये कहती है कि अक्षेम कर या अति लदे हुए जलयान को भाड़े पर लिए जलमार्ग से किसी व्यक्ति का प्रवहन, यानी कि अब इतनी शुद्ध लैंग्वेज यदि समझेंगे तो कैसे समझ में आएगी। तो आईपीसी की धारा दो सौ इक्यासी कहती है कि कोई, देखो अक्षेम कर लिखा है ना, अक्षेम कर का मतलब होता है कि असुरक्षित, यानी कि कोई असुरक्षित और ज्यादा लदा हुआ कोई वाहन है, कोई जलयान है। जलयान में मतलब जो जल में चलने वाले जो वाहन होते हैं उनको जलयान बोलते हैं। तो ऐसा कोई जलयान जो बहुत ज्यादा लदा हुआ है या जो बहुत ज्यादा जिसमें वजन भर दिया गया है। अब लदा हुआ है का मतलब ये नहीं है कि वो पब्लिक से लदा हुआ है या सामान से लदा हुआ है, दोनों में से किसी भी चीज से लदा हुआ है, पर भयंकर लदा हुआ है। अब उसमें किसी व्यक्ति को बिठा लेना किराए पर, भाड़े पर, कि मतलब हम आपको वहां पर वहां तक छोड़ देंगे, जब वो पहले से ही पता है कि पहले बहुत ज्यादा लदा हुआ है, बहुत ज्यादा सवारी उसमें बैठी हुई है या बहुत ज्यादा सामान भरा हुआ है, इसके बाद भी किसी व्यक्ति को बिठा लेना, तो इसका मतलब तो ये हुआ कि यदि वो जहाज डूब जाए तो उस व्यक्ति को संकट उत्पन्न हो जाएगा अपनी जान का। तो जान का संकट यदि कोई इस प्रकार से उत्पन्न करेगा तो आईपीसी की धारा दो सौ बयासी के अंतर्गत उसको दंड दिया जाएगा, 282 के अंतर्गत वो दंड दंडनीय होगा। क्या लिखा हुआ है कि जो कोई किसी व्यक्ति को किसी जलयान में या जलमार्ग पर, जलमार्ग पर से जा, जाते हुए यह जानते हुए या उपेक्षाकृत, दोनों बातें लिख दी यहाँ पे, या तो जानते हुए कि भैया भारी लदा हुआ है डूब सकता है, इसके बाद भी सवारी को बिठा रहे हैं, या उपेक्षा पूर्वक यानी पता नहीं है कि ये डूबेगा कि नहीं डूबेगा और फिर भी बिठा रहे हैं सवारी को, यदि इस प्रकार का कृत्य कर रहे हैं और ऐसे समय में उनके जान को संकट उत्पन्न हो रहा है, यानी कि वो जो है ऐसी स्थिति में आ जाएं कि वो उन लोगों को डुबा दें और वो मर जाएं, ऐसी स्थिति उत्पन्न यदि कोई व्यक्ति करता है यहां पर यह जरूरी नहीं है कि वो मर ही जाएगा या उसकी जान चली ही जाएगी। यदि जान को संकटापन्न कर दिया है तो वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से, जिसकी अवधि छह माह तक की हो सकेगी, दंडित किया जाएगा, या जुर्माने से दंडित होगा या उसको दोनों से ही दंडित किया जा सकेगा। जुर्माना कितना हो सकेगा? जुर्माना हो सकेगा एक हजार रुपए तक का, यानी एक हजार रुपए तक का जुर्माना या छह माह तक का कारावास या दोनों। इस प्रकार से हमने पढ़ा आईपीसी की धारा दो सौ बयासी के बारे में। अब हम बात करते हैं आईपीसी की धारा दो सौ तिरासी के बारे में। आईपीसी की धारा दो सौ तिरासी क्या कहती है? ये कहती है लोक मार्ग या नौ परिवाहक में बाधा या संकट उत्पन्न करना। यानी कि मान लेते हैं कोई सड़क है, अब सड़क पर जो है पेड़ पौधे काट के डाल दिए तो क्या करा, मार्ग पर बाधा उत्पन्न करी। यदि कोई व्यक्ति मार्ग में बाधा उत्पन्न करता है जिससे लोगों को आने जाने में परेशानी होती है, या कोई ऐसा समुद्र है, समुद्र में कोई बाधा उत्पन्न कर दी, यदि कोई व्यक्ति इस प्रकार का कृत्य करता है तो उसको आईपीसी की धारा दो सौ तिरासी के अंतर्गत दंडित किया जा सकता है। मान लेते हैं कि कोई सड़क है, सड़क की जो है वहां सड़क पर, उस सड़क पर वाहन चलने की जो स्पीड है वो 80 और 90 और 100 की है। अब अपन 20 की रफ्तार से गाड़ी चला रहे हैं तो पीछे वालों को कितनी परेशानी हो रही है, और इसके लिए क्या है कि पीछे वाले जो परेशान हो रहे हैं मतलब उनको बाधा उत्पन्न अपन कर रहे हैं। यदि इस प्रकार से भी कोई व्यक्ति करता है और उनको निकलने की जगह भी नहीं दे रहे हैं कि भैया वो साइड से निकल जाएं, और 20 की रफ्तार पे चलाया जा रहा है, पीछे लाइन लग गई मोटरसाइकिल की, ट्रक की, गाड़ियों की, ऐसे समय में इसका मतलब ये हुआ कि आप सड़क पर जो है बाधा उत्पन्न कर रहे हैं। यदि कोई व्यक्ति इस प्रकार का कृत्य भी करता है तो उसके लिए भी यहाँ पर दंड के प्रावधान आईपीसी की धारा दो सौ तिरासी उस पर लागू होती है। यानी कि सड़क पर या जल मार्ग में कोई बाधा उत्पन्न करना या कोई संकट उत्पन्न करना। अब संकट उत्पन्न करने में क्या है कि सड़क पर गड्ढे ही खोद दिए, गड्ढे खोद दिए तो क्या होगा, वाहन पलट जाएगा, वाहन पलट जाएगा तो जो है लोगों की जान को संकट उत्पन्न होगा। इस प्रकार का कोई व्यक्ति कृत्य करता है, यानी कि सड़क पर या जल मार्ग पर कोई संकट उत्पन्न करता है या कोई बाधा कारित करता है, तो वो आईपीसी की धारा दो सौ तिरासी के अंतर्गत दंडनीय होगा। कितना दंड मिलेगा हम पढ़ते हैं कि जो कोई किसी कार्य को करके या अपने कब्जे में की या अपने भार साधन के अधीन किसी संपत्ति की व्यवस्था करने का लोभ करता है और उस लोभ के कारण या उस कार्य के कारण वो किसी मार्ग पर बाधा उत्पन्न करता है या नौ परिवाहक में के लोक पथ को बाधा को संकट से भरता है या वहां पर बाधा उत्पन्न करता है, यानी कि जल मार्ग पर भी और सड़क मार्ग पर भी यदि कोई बाधा उत्पन्न करता है तो क्या होगा, तो उसको जुर्माने से, अकेला जुर्माना लगेगा देखो, तो उसे जुर्माने से जो दो सौ रुपए तक का हो सकेगा, यानी दो सौ रुपये से ज़्यादा का जुर्माना नहीं लगेगा, सौ रुपये भी लग सकता है, पचास भी लग सकता है, पर दो सौ से ज़्यादा नहीं लगेगा। तो दो सौ रुपये तक के जुर्माने से उसको दंडित किया जाएगा। ठीक है, आईपीसी की धारा आपने पढ़ी आज दो सौ इक्यासी, दो सौ बयासी और दो सौ तिरासी। यदि आप आईपीसी से रिलेटेड समस्त धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं, पूरी की पूरी आईपीसी का अध्ययन करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर क्लिक करें। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आईपीसी की धारा एक से लगा करके आईपीसी की धारा 511 यानी कि पूरी की पूरी आईपीसी यहाँ से आपको मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको तुरंत मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।